हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। NCERT की तरफ से vacancy का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें Hindi medium, English medium pass candidate बिल्कुल APPLY कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं। Salary जो है इसमें 37,000 से लेकर 80,000 तक रहने वाली है अलग-अलग पोस्ट के लिए। तो चलिए बिना समय गवाए इस vacancy के नोटिफिकेशन को चेक करेंगे NCERT की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। बिना फीस के, बिना परीक्षा के आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ NCERT की, National Council of Educational Research and Training, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। इसमें जो है vacancy का जो नोटिफिकेशन चेक करने के लिए अभी कुछ ही समय पहले जो है 13 date को जो है RIE Bhubaneswar की तरफ से टीचर की vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया। तो कुछ मुझे ही जो है वो लेट मालूम हुआ, इस वजह से जो है मैंने वीडियो नहीं बना पाया, क्योंकि 13 जुलाई जो है Interview की date थी। ठीक है, अभी नया नोटिफिकेशन जिसमें आप APPLY कर सकते हैं यदि क्वालिफिकेशन है। अनाउंसमेंट सेक्शन में वैकेंसीज पर आप क्लिक करेंगे, इसमें नॉन एकेडमिक इस पर क्लिक करना है। तो इसमें 11 जुलाई का विज्ञापन, जिसमें असिस्टेंट एडिटर 45 पोस्ट हैं, इंग्लिश की 24, हिंदी की 19 और उर्दू की 2 पोस्ट हैं। इसमें 80,000 Salary है पर मंथ। प्रूफ रीडर की 17 पोस्ट हैं, इंग्लिश की 8 हैं, हिंदी की 6 और उर्दू की 3। इसमें 37,000 पर मंथ Salary है। DTP ऑपरेटर के 28 पोस्ट हैं, जिसमें कोई भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट किसी भी सब्जेक्ट से आवेदन कर सकते हैं। इंग्लिश या और हिंदी में 21 पोस्ट हैं और उर्दू में 7 पोस्ट हैं। इसमें 50,000 जो है वो Salary है। तो आपको बता दिया परीक्षा नहीं है, केवल Interview है। किस जगह रहेगा Interview वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले जो है असिस्टेंट एडिटर के जो 45 पोस्ट हैं, इसमें बैचलर डिग्री स्नातक आपका होना चाहिए, कितनी भी परसेंटेज हो। साथ में जो है post graduate diploma book publishing का या मास कम्युनिकेशन जर्नलिज्म का आपने जो है किया हो डिप्लोमा, जिसमें एडिटिंग जो है वो एक सब्जेक्ट रहा हो, 5 साल का जो है वो इसमें अनुभव भी मांग रही हैं। ठीक है, एज इसमें 50 ईयर है, 80,000 पर मंथ Salary है। यहाँ पर जो है स्क्रीनिंग ऑफ डॉक्यूमेंट के लिए 22 जुलाई को 9:30 बजे से 12:30 बजे तक पहुँचना है। स्किल test 24 जुलाई को होगा 10 बजे। किस जगह पे होगा? NIE auditorium NCERT Shri Aurobindo Marg, New Delhi 110016।
प्रूफ रीडर के जो 17 पोस्ट हैं, इसमें 42 ईयर वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। बैचलर डिग्री आपकी यानी स्नातक होना चाहिए हिंदी में, इंग्लिश में या उर्दू में, और केवल एक साल का अनुभव आपका proof reading of the text book in a printing और publishing organisation as copy holder या प्रूफ रीडर के रूप में, ठीक है। बाकी जो है कंप्यूटर की डिप्लोमा नहीं, केवल नॉलेज मांग रहे हैं। इसमें जो है स्क्रीनिंग डॉक्यूमेंट के लिए 22 जुलाई को साढ़े नौ से साढ़े बारह और 25 को ही जो है थर्सडे को 25 को 25 जुलाई को थर्सडे को 10 बजे आपका स्किल test रहेगा, यानी इस काम से रिलेटेड ही जो है आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे बस। Venue N I E auditorium NCERT Shri Aurobindo Marg, New Delhi one one double zero one six, तो उसी जगह पर इसका भी होगा। थर्ड जो है ये अलग जगह पर रहेगा आपका स्किल test या Interview हम कहें। इसमें क्वालिफिकेशन डीटीपी ऑपरेटर के लिए ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से आपकी हो, एक साल का डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स आपका डेस्क टॉप पब्लिशिंग में किसी भी इंस्टीट्यूट से, तीन साल का जो है वो अनुभव भी इसमें मांग रहे हैं। साथ में जो है इन डिज़ाइन, फोटोशॉप, ठीक है, Microsoft Word including Excel and PageMaker, ये आपको नॉलेज हो। टाइपिंग आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों में हो सकती है। 45 ईयर इसमें एज है, 50,000 पर मंथ Salary है। इसमें स्क्रीनिंग डॉक्यूमेंट के लिए 23 जुलाई नौ, साढ़े नौ बजे पहुंचना है और स्किल test आपका सैटरडे 27, संडे 28, ठीक है, दो date को होगा, ये आपको पता चल जाएगा। वेन्यू जो है यहाँ पर आपको कहाँ पहुँचना है तो publication division NCERT Shri Aurobindo Marg, New Delhi, यहाँ पर पहुँचना है आपको, पब्लिकेशन डिवीज़न NCERT. ये जितनी भी vacancy हैं ये सभी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर हैं और इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है 31 मार्च 2025 तक जो है आप यहाँ पर बने रह सकते हैं, ठीक है। वैसे NCERT में vacancy आती ही रहती है, जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करते हैं तो आपको और भी जो है job के ऑप्शन आपके खुल जाते हैं। वेबसाइट NCERT की W W W dot N C R T dot N I C dot in, इसके जो हैं ये सभी ऑफिस हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म है नीचे, बस इसको आपको डाउनलोड करना है, फिल करना है और जो एड्रेस दिया है, date टाइम दिया है, उस समय पे आपको अपने डॉक्यूमेंट के साथ में पहुंच जाना है। बस ये पूरा इतना ही नोटिफिकेशन था, ठीक है। अभी और भी वैकेंसीज आती हैं तो आप लोगों को बिल्कुल सूचना दी जाएगी वीडियो के माध्यम से।
यहाँ पर आप खुद भी जो है चेक कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट में C I E T, N I E और आर आई ई अजमेर की तरफ से, R I E Shillong, R I E Mysore की तरफ से, भुवनेश्वर की तरफ से, भोपाल की तरफ से vacancy आती ही रहती हैं। भुवनेश्वर की जो vacancy है बिल्कुल लेटेस्ट जो vacancy है टीचिंग की वो अभी निकली है, थर्टीन जुलाई जो है इसमें Interview की date है। और अजमेर की vacancy जैसे ही निकली थी मैंने आप लोगों को बताया था, और भी आगे वैकेंसीज आती हैं क्योंकि ये जो है बहुत बड़ी संस्था है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद। आप सभी बुक्स भी पढ़ते हैं NCERT की, इसमें काम करना अपने आप में ही बहुत बड़ा जो है वो एक अनुभव रहता है। यहाँ आप एक साल भी जो है वो काम कर लेते हैं तो फ्यूचर में आप लोगों के बहुत ज़्यादा जो है काम आता है। तो ऐसी ही vacancy के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.